ओम स्रीगने सायनमा दोस्तो एश्टो समाधान यूट्योब चेनल में आपका हार्दिक स्वागत हैं दोस्तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 17 मई मंगलवार के रासी फल के बारे में कीह दिन करक राशी वालों के लिए कैसा रहने वाला हैं किन-किन चीजों से इनको फाइदा होगा, किन-किन चीजों से इनको सावधान रहना होगा, इनकी लव लाइफ कैसी रहेगी, करियर कैसा रहेगा, बिजनिश और वियापार कैसा रहेगा और स्वास्थ की महत्पपूर्ण जानकरी हम आपको देंगे और इस वीडियो के अंत में हम आपको एक उपाई भी बताएंगे जिससे आप अपने आज के दिन को रिभी अच्छा और भैतर बना सकें दोस्तो आगे वीडियो सुरू करने से पहले मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो चैनल लोग सब्सक्राइब करें साथ में नोटिफिकेशन बेल को भी दबाएं जिससे समय समय पर आप लोगों तक हमारी ने ने वीडियो पहुंस सके चलिए दोस्तो बात करते हैं कैसा रहेगा करकराशी वालों के लिए मंगलवार का दिन सबसे पहले बात करते हैं कि आपके लिए आज पॉजटिव रहने वाला है दोस्तो आज किसी कारे को लेकर अच्छी सफलता प्राप्त होने की संभवना पाई जाती है यदि आप किसी तरह की कारे योजनाओं को विस्तार करने की कुशिस करते हैं या किसी नए कारे का सुबारम करना चाते हैं तो उसमें आपको अच्छी सफलता प्राप्त हो सकती है दोस्तों साती सात भूमी, भवन, वाहन, आदी के खरीदने के भी आज अच्छे योग बन रहे हैं वेग्यानिक दर्श्टिकॉर्ण और उन्नत सोच आपको आगे बढ़ाने में साहिता प्रदान करेगी बड़े वजर्गों का इशनें और आशिरवाद आप पर बना रहेगा दोस्तों साती सात जिस समाचार को प्राप्त करनी के लिए आप काफी समय से प्रियास कर रहे थें आज उसमें आपको सफलतावस्ट से मिलेगी सिर्फ अपने कारे को योजना बद तरीके से करने की आपको आवश्च रखता है नोकरी के लिए दी गई प्रितियोगी प्रिक्षा के पेड़ाम भी आपके पक्ष में आ सकते हैं अपने लक्ष के प्रती पूर्ण रूप से एका गर्चित रहें आपको सफलता अवश्च ही प्राप्त होगी ग्यान वर्दक पुस्तकों को पढ़ने में भी समय निश्चित होगा साथ किसी आध्यात्मिक और प्रतिष्ट व्यक्ति का भी आज आपको आसिरवाद वे मार्ग दरसन प्राप्त होगा आज सामाजिक वे राजनेतिक गति विदियों से थोड़ी दूरी बना कर रखें इसमें समय वर्थ होने के अलावा और कुछ प्राप्त आपको नहीं होने वाला दिल की अपेक्षा दिमाग से आप निर्ण लें दोस्तों साथी साथ आपका स्वभी मान किसी भी परिस्तिती में हिम्मत वे साहस नहीं छोड़ने देता यही आपकी सबसे बड़ी संपत्ती है संतान की शिक्षा से संबंदित कोई आज महत्पपूर्ण कार रहे होगा इक्षित शिक्षा संस्तान में दाखिला मिलेगा अनुबवी तथा जिम्मेदार लोगों का मार्ग दर्शन आपको और अधिक मजबूत बनाएगा जिससे आपको उचित परिणाम हांसिल होंगे और आपका मन बहुती प्रसन रहेगा दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपके लिए क्या नेगटिव हो सकता है दोस्तो गलत बात का प्रतिकार करने से एक आरण ही लोग आपके विपक्ष में आएंगे आपको हर काम बड़ी संजितगी और गंबिरता से करना चाहिए थोड़ी सी भी लापरवाई के परिणाम घातक हो सकते हैं किसी रिष्टिदार के स्वास्थ को लेकर भी आज टेंसन रहेगी विध्यर्ति हास परियास वे मनुरंजर आदी के विर्थ के काम में पढ़कर अपनी पढ़ाई के साथ समझोता ना करें पैसे के मामलों में भी किसी पर आज आपको भरोसा नहीं करना फाइदे बंद रहेगा राज की एमामलों के कारों में बहुती आपको साफधानी बरतनी की आवस्चता है साथी साथ कोई नया निवेस करने से पहले आप अच्छी तरे से जांच पड़तार कर ले इस समय आर्थिक इस्तिती कुछ मंद रह सकती है घर के बड़े बुजर्गों वे वरिष्ट सदस्यों के स्वास्थ का भी आपको विशेश रूप से ध्यान रखनी की आवस्चता है अजनवी वे आय परिशित लोगों से वेवार में लेंदेन में साफधानी बरतनी की आपको आवस्चता है खर्चों पर भी आप नियंतन रखें इससे आपकी आर्थिक ववस्चता में काफी हद तक सुधार आएगा साथी साथ घर के लोगों के बीच किसी हलकी फुलकी नोक जोंक वे मतबेद की इस्तिती उत्पन हो सकती है किसी रिष्टिदार्च संबंदित कोई आप प्रिय समचार आपको विचलित कर सकता है इसलिए आपको धहरे और सैयम बनाकर रखना अति आवश्चक है दोस्तों बात कर लेते हैं आज आपकी लव लाइफ के से रहने वाली है दोस्तों जो लोग अभी तक सिंगल हैं उनके जीवन में कोई प्यारा साथी दस तक दे सकता है अपने प्रेम जीवन को गहराई देने का और एक दूसरे को समझने का आज दिन है जीवन साथी वे परिवार जनों का सहयोग आपके आत्म वल वे आत्म विश्वास को बना कर रखेगा और आप तनाव मुक्त होकर अपने काम पर ध्यान दे पाएंगे दामपत्य संबंदों में मधूरता बनी रहेगी परिवार आपकी प्राथिमिकता पर रहेगा जीवन साथी आपकी परिस्थितियों में पूरी तरे से सहयोग देगा साथी माता पिता वे घर के बड़े बजरुगों का आशिरवाद वे इसने आपके आत्म विश्वास को बना कर रखेगा जहां दोस्तों परिवार में आज सांती का वाता वरन रहेगा संतान की सहबत वे अध्यन से संबंदित जानकरी अवस्य लेते रहें किसी पुराने मित्र के मिलने से हर देख खुसियां आपको आज प्राप्त होंगी दोस्तों बात कर लेते हैं आजब का वे वेसाई केरियर कैसा रहने वाला है दोस्तों आज आस्मिक धनलाव के प्राबल योग बन रहे हैं प्रतिस प्रदाओं पर आज आज आप विजय प्राप्त करेंगे नए कार्रे सुरू करने के लिए समय आपके लिए बहुती अच्छा रहेगा साथिसाथ का रच्छित्र में भी काम की अधित्ता रहेगी और दिन भगदोड में व्यतीत होगा दोस्तों साथिसाथ आप पिछले कुछ समय से अपने व्यपार में जी तोड बहनत वे परिश्रम कर रहेते काफी हद तक आपको इसके सकारात्मक प्रिणाम हासिर होंगे तथा कारोबार के विस्तार संबंदित नई योजने भी बनेंगी तो आपके लिए अवस्ते ही लाबदाइक साबित होंगी वेवसाय में नेने प्रियोगों पर अमल करना आपके लिए आवशक है क्योंकि वर्तवान इस्थिती के कारण कारों की नीती में परिवर्तन जरूरी है अगर आप शेयर्स भूमी आदी में निवेस करने का प्रोग्राम बना रहे हैं तो आप इसमें निवेस कर सकते हैं यह समय आपके काफी अनुकूल है जो की आगे चलकर आपके लिए बहुती लाबदाएक साबित होगा दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपका स्वास्त कैसा रहने वाला है दोस्तो आज आप अपने सेहत की छमताओं को बनाए रखते हुए अपने समी कामों को पूरी सारा रिक छमता के साथ करने में सफल हो सकेंगे जै दोस्तो आज आपका स्वास्त बहुती अच्छा रहेगा आज आप अपने आपको तनाव मुक्त और काफे उड़जावान महसूस करेंगे साथ साथ दोस्तो अपने स्वास्त को और भी अच्छा रखने के लिए आप रोजाना योग करें वयाम करें स्वस्त रहें दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपके लिए विशेश हो पाई क्या है दोस्तो आज आप इस नान आदीसे निरुबत्र होने के बाद भगवान बजरंग बली जी के मंदर जाए और भगवान बजरंग बली जी को आप केवडे का इत्र वे गुलाब की माला अवश्य चड़ाएं और साति सात अपनी मनों काम नैं मांगे या दोस्तो ऐसा करने मात्र से ही भग्वान बजरंग बली बहुत जल्द प्रशन होकर आपके समस्त कष्टो को दूर करेंगे जो भी आपके जीवन में परिशानिया चल रही हैं समस्त परिशन्यों कांत्त करेंगे और आपको ऐसा करने से जल्द ही सुब फलो के प्राप्ति होंगी और आपके समस्त कर रहें भगवान बजरंग बली के आशिरवाद से बहुत यासानी से बनते चले जाएंगे दोस्तो भगवान बजरंग बली का आशिरवाद आपको प्राप्त हो सच्चे दिल से कमेंट स्बोक्स में जैब जरंगबली अवश्य रिखें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें धन्यवाद